अखनाू सूपर जैन्स के सूपर फास बॉलर मया किया दव ने अपनी पेस से सभी को इंप्रेस किया है और उसके ठीक बात उनका कंपेरिजन उमरान मलिक से होने लगा कि आखिर दोनों सूपर फास बॉलरों में कौन सा बॉलर ज्यादा बैटर है लेकिन दोनों बोलर्स का comparison करने से पहले आपको उनके बीच का एक fundamental difference समझना पड़ेगा देखो उम्रान मलिक जो है उनका पेस निकलता है उनके shoulder से ही He is more of a shoulder oriented fastballer जिस तरीके से शोय बक्तर हो गए उमेश यादव हो गए या फिर जस्पिद दुम्रा और शेन बॉन्ड भी shoulder से बॉलिंग किया करते थे और जो मयादव है वो mostly wrist oriented fastballer है यानि उनका पेस उनके wrist इसे निकलता है जिस तरीके से महम्मद शामी है जिस तरीके से महम्मद सामी हुआ करते थे पाकिस्तान के fastballer या फिर Bradley को आप उसमें जोड सकते हो तो दोनों ही बोलर्स का style एकदम different है दोनों ही बोलर्स rhythm से balling करते हैं हर fastballer rhythm से balling करता है लेकिन दोनों ही बोलर्स के बीच में ये fundamental difference है दोनों का style एकदम अलग है और हमें यहाँ पर कुछ इसलिए होना चाहिए क्योंकि ये दोनों ही super fastballer हमारे इंडिया से खेलते हैं